आज हिंदू धर्म में चेतर के महिने की ये सिंधारा दूज है आज नौरात्रे की चेतरी नौरात्रे में जो दूज होती है इसको सिंधारा दूज करते हैं कौन सी दूज करते हैं जम के बुलिए सिंधारा दूज सिंधारा दूज का मतलब यह होता है कि कल है तीज जिसको हमारे यह गणगोर तीज करते हैं संकर और पारवती 16 दिन तक तयार हुए थे और तयार होने के बाद शिव और पारवती शिव महापुरान के यजमान बनकर जा रहे थे तो कल का दिन है वो है कौन सा दिन है कल का गणगोर तीज का दिन चेत्र के महिने में जो शुकलपक्च की तीज आती है वो चेत्री नवरात्रे में जो तीज की तीज होती है उस दिन शंकर और पारवती शुमहा फुरान के यजमान बनकर कथा सुनने के लिगते सोला दिन तक पारवती और शंकर का शंगार होता है उसमें से आज का दिन सिंधारा दूज का होता है क्यों सिंधारा दूज करते हैं सिंधारा दूज का मतलब क्या है क्यों हिंदु धर्म में चन्दारादूज मनाई जाती है ? किसलिए ? आज पूरे भारत की भूमी पर कई माता हैं हात्समे मेहन्दियां लगाती है चूनियां पैंती है सुन्दर चुनडि पैंती है मा ब्रह्म चारणी का पूजन करती है, माता का राधना करती है, सिंधारादूच, उसका कारण केवल इतना सा है, सिंधारादूच का मतलब यह होता है कि चंचुला देवी, जब चौधा दिन तक शंकर और पारवती अपने गुफा में से बाहर नहीं निकले, शिव महापुरा संदर चूडियां, संदर आभूशन माता के चरणों में ले जाकर समर्पित करे थे, और कहा मा, इन चूडियों को मैं दे रही हूं, ये लाल चूडी, ये लाल शंगार, ये लाल बस्तर, जो लाल चूनर यों प्रणान कर रही हूं, मा, बस ऐसी कृपा कर दे कि तू इन आज का बहुत बहुत बगाए, माता पारवती, गणगोर महाराणी, ब्रह्मचारणी महाराणी, मा जगजन्नी, आपके सुहात को अखंड सो भाग्यवत्ती बनाए, ये ही भगवान से प्राथमी, जैसे चंचुला देवी ने माता पारवती से निवेदन कर अप आप भी ए हे मा, हे दयाकर, आकरपाद, होड़े चुनरी आलाल, होडे चुनरी आलाल, जाओं इस दुनिया से स्वयम चंचुला देवी मा पारवती से सिंजाना दूच के दिन निवेदन करती है कि मेरा सोभाग्यमर कर दो और आप के सिवा कोई नहीं कर सकती, इसलिए माता के चरणों में चूडी वी दी, महंदी वी दी, टीकी वी दी, संगार वी दिया, वस्त्र वी दिया, इसलिए स पूसरे को सिंधारा देती है, आज भी निया में मारा, करपा करो मारा